Hello and welcome back to our YouTube channel GNC nursing coaching. आज हम pharmacology के बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिसका नाम है antidote. Exam point of view से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एग्ज़ाम के अंदर एक या दो क्वेश्चन यहाँ से ज़रूर देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले समझेंगे antidote की डेफिनेशन क्या होती है। It is a chemical substance given to counteract other chemical substance, यानी ऐसा केमिकल सब्सटेंस जो कि किसी दूसरे केमिकल सब्सटेंस के इफेक्ट को कम करने के लिए, ख़त्म करने के लिए दिया जाता है, उसे अपन क्या बोलते हैं, antidote. एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कोई भी दवा अपन मरीज को देते हैं और वो दवा उस मरीज के अंदर ज़्यादा चली जाती है तो क्या होता है, टॉक्सिक इफेक्ट शो करने लगती है वो दवा। उस टॉक्सिक इफेक्ट के शो को कम करने के लिए या ख़त्म करने के लिए जो हम दवाई देते हैं उस मरीज को अपन क्या बोलते हैं, antidote. तो यहाँ पर एक एक सब्सटेंस या एक एक दवाई को हम डिस्कस करने करेंगे और उसके antidote को भी डिस्कस करेंगे। तो सबसे जो पहली दवाई आती है उसका नाम है पैरासीटामोल, या इसी को अपन दूसरे नाम से जानते हैं जिसका नाम है एसिटामाइनोफेन। इसका antidote होता है N acetyl cysteine. N acetyl cysteine इसका antidote है। दूसरा बात करते हैं मॉर्फिन या ओपॉइड्स, इसका antidote होता है नेलेक्सोन। तीसरी दवाई है हिपेरिन, जिसका antidote है प्रोटामिन सल्फेट। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट जो मेडिसिन है उसका नाम है एट्रोपिन, और एट्रोपिन का antidote होता है फाइसोस्टिग्मिन। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं पोटेशियम। पोटेशियम का जो antidote है वो है सोडियम पॉलीस्टीरीन सल्फोनेट, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड, इसका antidote होता है ऑक्सीजन। नेक्स्ट आयरन, आयरन का जो antidote होता है वो होता है डिफेरोक्सामाइन। नेक्स्ट केमिकल एजेंट है या सब्सटेंस है बेंजोडाइजेपाइन, इसका antidote होता है फ्लूमेजेनिल। नेक्स्ट डिजॉक्सिन, इसका antidote होता है डिजीबाइंड या digoxin immune fab. Next iodine, और इसका antidote होता है सोडियम थियोसल्फेट। नेक्स्ट नाइट्रेट, इसका जो antidote होता है वो है मिथाइलिन ब्लू। नेक्स्ट antidote होता है आर्सेनिक, और इसका antidote होता है dimercaprol. Exam point of view से ये कईयों बार पूछा गया है कि आर्सेनिक की एंटीडोट क्या होता है तो आपको बताना है डायमर डायमर कैप्रोल। नेक्स्ट बात करते हैं थियोफाइलिन। थियोफाइलिन की जो एंटीडोट होता है वो होता है बीटा ब्लॉकर। नेक्स्ट बात करते हैं आइसोनियाजिड। आइसोनियाजिड ये एटीटी है और इसका जो एंटीडोट होता है वो होता है पायरोडॉक्सिन या vitamin B six. Unknown toxin यानी हमें नहीं पता है कौन सा टॉक्सिन है और इसकी जो एंटीडोट होता है वो होता है नेलेक्सोन और डेक्सट्रोज। नेक्स्ट ये भी इंपॉर्टेंट है कॉपर। कॉपर का जो एंटीडोट होता है वो होता है D penicillamine. Universal antidote, universal antidote ये होता है एक्टिवेटेड चारकोल। नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्सटेंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है वारफेरिन। ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, कईयों बार आया है और इसका एंटीडोट होता है विटामिन के। नेक्स्ट बात करते हैं organophosphorus poisoning, mushroom poisoning and neostigmine bromide. इन तीनों का एंटीडोट होता है एट्रोपिन। नेक्स्ट आगे बात करते हैं मैग्नीशियम सल्फोनेट, जिसका एंटीडोट होता है पर्टिकुलर कैल्शियम ग्लूकोनेट 10%। आगे बात करते हैं मिथेनॉल और इसका जो पर्टिकुलर एंटीडोट होता है वो होता है इथेनॉल। नेक्स्ट बात करते हैं साइनाइड। साइनाइड का होता है सोडियम नाइट्रेट या सोडियम थियोसल्फेट। नेक्स्ट आगे बात करते हैं लेड। लेड का क्या होता है? कैल्शियम डाइसोडियम इडिटेट। नेक्स्ट बात करते हैं मेथोट्रेक्सेट, इसका पर्टिकुलर एंटीडोट होता है ल्यूकोवोरिन। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट्स कुछ एंटीडोट हो गए जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार यहाँ से क्वेश्चन ज़रूर पुटअप किए जाते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए कुछ हेल्पफुल रही होगी, यहाँ से आपने कुछ सीखा होगा। अगर यहाँ से कुछ सीखा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video.